वेल्कम टो अ ब्राइंड न्यू सीजन ओफ मुंबई के चुपे रुस्तम ये है सीजन त्री और पहला एपीसोड तो क्यों ना एक से बैतर दो आज के एपीसोड में मेरे साथ है हाई मैं हुप्राची आज हम दोनों मिलकर खाने वाले है दारा सिंग थाली जो है मिनी पंजाब लेकसाइड पवय में दारा सिंग थाली डिकता कैसा है ये तो हमने देखा है इसमें होता क्या-क्या है इसको खाया कैसे जाता है और उसके अलावा और भी काफी सारी बाते तो लेट्स को जानते है उस इंसान से जिसने दारा सिंग थाली के बारे में सबसे पहली बार सोचा था येस अबसलुटली आम डाइंग तो मीड़ा सूपरस्टार कौन है ये तारा सिंग जी वस रेसलर युज ए चैंपियन और उनको जो है नौत पसंद था और उनको जो है नौत पसंद था जो जो काने किसी भी हद तक जा सकते थे की अद हमने आनके बेटे से बात की थी विंदु जी से नारा सिंह जी उस चो ट्रावल ओल फॉर नौत फूर्थ तो हमने बेसिकली किया दारा सिंग थाली में नौधरर रीजिन अफ इंडय में से डिश पिक थी य फिरम इन इस जिसमें से कुछ जो है आर कॉड फेश्ट सि नहीं किया, तो आइडिया यही था, to give you a mix, the best part about the Dara Singh Thali is, के यह actual में एक family को cater करती है हमारा culture था, एक table पर साथ में बैठके खाना, तो when was the last time कि आप सब as a family, एक table पर बैठे थे, या अपने दोस्तों के साथ गए थे, और एक plate में से, एक platter में से, एक थाली में से, आपने last खाना कब शेयर किया था, तो, and हो किया रहा है, कि यह culture जो आज abroad बहुत फॉलो किया जा इसमें तरहर ओवर 44 items, so अगर आप dishes देखने जाएंगे तो तरहर ओवर 28 dishes, but अगर आपके सामने जब थाली आएगी, first thing what you will see is, different colors, the variety, like you will be shocked. जो भी dishes है, dishes के बारे में प्राची को, जब से आई है, एक बहुत doubt है, अपना doubt clear. मेरा doubt ये है, कि non-vegetarian खाना बहुत सारा है इसमें, लेकिन क्या vegetarian जो मेरी जैसे लोग हैं, वो लोग भी अपना पेट भर सकते हैं इसमें? तो जैसे अभी आप ट्राइ करेंगे, इस नॉन कड़ी पकोड़ा, जो येलो करी पकोड़ा इन इस दाल मकनी, और भी खिचड़ी, और फ्यू और फ्यू मोर इटम्स विल शूटली इन वीडियो, बेसाइज बेसाइज आप कोर फोकुस को नहीं बूल सकता, तो उसका भी खैल रखा है, आपका भी रखा है, तो अब ये थोड़ी डिफरेंट लगए है पूरी लेकिन प्रजिश, ओहो, सूजी है, सूजी, जब आप नौट साइड में जाते हो, अरित्सर, दिल्ली वगेरा, तो वहाँ पर आप जभी पानी पूरी के ठेले, और गोलगपे के ठेलों पर जाते हो, तो आपसे पूचेंगे की पूची वाली चीए ये फूजी वाली चीए जो मेरे साथ भी हुए थी तो अच्छी ये पूरी की क्वालिटी बहुत ज्यादा डिफरेंट और बहुत अच्छी होती है, एक काम करते तीन तीन चेंचेंगे लेंगापपा चालेंग चल्ट करते हैं, ड़ी के सेट, अच्छी थाली आरी है उस तरफ दिखर है वेगेटरियन, उस पार? यस प्लीज, थैंक्यू वेरी मच तो अभी दारा सिंग थाली है हमारे पास जिसमें काफी सारे नौन वेजटेरियन चीजे है काफी सारे वेजटेरियन चीजे है चिकन बिर्यानी है, मुर्ग मुसलम राइस है चिकन सूप है, मतन सीक कबाब है बत्ती दा मुर्ग, फिश कोली वाड़ा, दाल मखनी, बटर चिकन, चिकन की एक और ग्रेवी, मतन, एक थीमा और चार ड्रिंक्स है एक है चाक्स, एक है लसी, एक मुईटो और शिकनजी तो यह है ब्लैक करंट बेसिल मुईटो और वह हरी वरी शिकनजी आप कहा से शुरू करना चाहोगे, मैं तो शुरू करूंगी इस से जो है शकरकंदी टिकका, और इसको मैं डिप करूंगी यह ग्रीन चटनी में, और मैं शुरू करूंगा डायरेक कबाब पे हमला, यह है अकरोट की कबाब, वाँ अब जाओ, यहाँ पर आलू पराठा कहीं चुपा हुआ है चाफी सारे टाइप के रोटी है वाँ, पंजाब की यादा है, मैं आदा घाती हूं तो आदा फिनिश कर, गर्मा गरम आलू पराठे को इस मज़ेदार सफेद मखन में दुबो के खाने का मज़ा यार, तुमारे दाल नहीं है यह चिकन सूप जो मेरे पास है, तो मेरे पास है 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 यह दाल किष्डी है ना कैसा है बहुत ज्यादा माइल्ड और बहुत ज्यादा अच्छा बहुत जादा अच्छा दाल किष्डी हाँ हाँ बत्ती दा मुर्ग अब यहाँ और भी वाफी सारे शिजय हैं फिश कोलिवड़ा वह नौर्थ इनट इन तरी में फिश कोलिवड़ा केसे अंड़ी आपि शिच्कोलिवड़ा अर्भी कॉलिवड़ा मसाला है तो यह एकना तो बनता ही है very interesting दाल मखनी I know what you mean because एक छोटा सा टिप है दाल मखनी जो होती है कभी भी अगर आप बनाते हो fresh बनाते मनाते मत खाओ आज आपने दाल मखनी बनाया आज रात को खाओ अच्छी तो होगी पर कल दुपैर को आप जब उसको खाओगे उसका टेस्ट बहुत ज्यादा अच्छा हुआ रहे है तो गाड़ी हो जाती है कर दो कर दो मैं ना तीक हाने बाल आदमी हूँ अच्छा मुझे मेठी चीजे कभी भी नहीं पसंदे इस बटर्चिकर ने एक्सेप्शनल मेठी चीजे जो मुझे पसंदे यह बटर्चिकर टीक ही नहीं थोड़ा स्वीट यह मुझे भी है बहुत ज्यादा अच्छा है और यह दोदोवाटी बटर्चिकन यह मुर्ग मुसलम राइस सुड़ा टेस्ट करते है यह बनाते हुए मैंने देखी थी और जब शेफ ने मुर्ग मुसलम राइस को टेबल पर रखा अपने सर्विंग बोल में अपने सर्विंग बोल में प्रेट किया तब जो खुश्बू आई Oh my my यह सारे चीजों से एक चीज में समझ गया धाराशिंग थाली में बहुत ज्यादा कॉंटिटी है यह कॉंटिटी के साथ तेस्ट भी है और यह थाली खतम तो हम दोनों से होने वाला है नहीं तो सुवे से सब महनत तो कर रहे है काम करें सब को बुलाते सब मिलकर खाते है उसके बाद आते है चलो आजो मुझे लगता है मैंने इतना खाली है वाव यह डेजर्ट भी बागी था देखो क्या क्या है डेजर्ट में जेलेबी पेठा बर्फी रबडी माल पुवा घुलाब जामून हलवा और आइस्क्रीम मैं आइस्क्रीम ड्राइ करता हूं तो सबसे पहले गरम गरम जेलेबी में यह रबडी डिप करके ट्राइ करते है प्रजीश ट्राइश रबडी जलीवी है और रबडी रबडी तुझे मीठा नहीं पसंट थोड़ा रबड़ जलीवी तो रेली क्रंची यह और यह है माल पुवा माल पुवा तो बड़ी होती है खारा सिंग खाली खाने के बाद तना बड़ा माल पुवा जाएगा इसे भी थोड़ा रबडी में डिप करके त्राइ किया जाए घी ही घी यह मुझे काफी जादा पसंद आया तो अभी जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ हम यह खतम करते है उसके बाद निकलते है और ढूनते है आपके लिए अगले एपिसोड के लिए एक नया चुपा रुस्तम तब तक लाइक करना, चेयर करना सब्सक्राइब करना और देखते रहे हैं मुंबई के चुपे रुस्तम सीजन 3 व्हाईब नश्सन रही लाईब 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 रजर झाल झाल